सुष्मा जी नमस्ते हाल है मैं अभी आपके स्पाइन सर्जेरी हुई तो मैं यह जानना चाहता हो कि पहले आपको क्या तकलिफ थी स्पाइन सर्जेरी के बाद आप कितनी देर में चले मुझे एक घंटे में खुद से चलने लगे तो क्या आपको किसी ने सहारा दिया था तो आप ने जब चलना शुरू किया तब महसुस किया कि आपके पूरा दर जा चुका था पूरा बतलब पूरा कुछ भी ने तो मुझे ज़रा आप चलकर दिखाए कि आप किस तरह से चल रहे हो कि अगे गुमिया है आप तो बिलकुल भी एक आम आदमी की तरह चल रहे हो चलते से मैं आपको क्या दर्ब महसुस हुआ स्पाहिन सर्जरी के पहले आप कितने सालों से यह तकलिफ जयल रहे थे और ठीक होने में बस एक गंटा वह भी बूल के वजह से मतलब स्पाहिन सर्जरी के तुरन बात आप पूरी तरह से ठीक हो गए दस साल से आपने क्या का इलाज किये थे और डॉक्टर के पास लिए और इंजेक्शन भी लेने का हम लोग सोच रहे थे पर उसका कुछ बेरिफिट नहीं था इसलिए वह भी नहीं लिया बहुत दवाई भी लिया बहुत सब्सक्राइब और अब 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 क्या वह सब भी काम कर रहे हैं पूरी तरह से ठीक है तो आपके जैसे ही स्पाइन के तकलिफ में कई और लोग है उनको आप क्या संदिश देना चाओगे यहां पर आओ आओ आप देखो मतलब यूटूब पर चाइनल यह सर का वह देखो आपको अब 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 यहां अच्छा है मतलब यहां पर आके ऑप्रेशिन करने हैं अच्छा है क्या आपको डॉक्टर ओनिश गुपते सर ने स्पाइन सर्जरी के पहले ही गारेंटी दी थ क्या आप खुश हो तो चलिए अभी देखते हैं कि आप किस तरह से सीडिया भी चोड़ उतार करते हो और गाड़ी भी किस तरह से चला लेते हो जो कि आप यहां कर सपोगे तो आप भर पे भी निश्चिंद्र होगे चला मिलते हैं प्राइब किस पर वहां किस टूआ लेते हैं स्वार खना भाड़ी जेते हैं अ कैंग कि अ बाली एराएब टिडियस को लिया